लक्ष्मी की संदिग्ध मौत की गुत्थी उलझी, गुस्साए ग्रामीणों ने किया जिला मुख्यालय श्योपुर का चक्का जाम। खबर के अनुसार कराहल ब्लॉक के डूडी खेड़ा निवासी लक्ष्मी बिलवाल श्योपुर में रहकर पढ़ाई कर रही थी। 10 सितंबर की रात को श्योपुर स्थित उत्कृष्ट छात्रावास में लक्ष्मी की संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हो गई थी। जब परिजनों को सूचना मिली तब लोग श्योपुर छात्रावास पहुँचे। उन्हें लक्ष्मी के गले में दुपट्टे का फंदा लगा मिला और उसके पैर पलंग पर टिके हुए मिले। मौके पर लक्ष्मी की लाश देखकर परिजनों ने हत्या की आशंका जताई। पुलिस पर भी एक मामले के सिलसिले में लक्ष्मी को परेशान करने का आरोप भी परिजनों द्वारा लगाया गया। आज पुलिस के आश्वासन के पाँच दिन बीत जाने के बाद भी कोई कार्यवाही नहीं करने के चलते श्योपुर कलेक्टर पहुंचकर प्रशासन और शासन के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। लोग कहते नजर आए, शिवराज मामा का कैसा प्रशासन जो उनकी भांजी के हत्यारों पर मुकदमा दर्ज नहीं कर रहा है। उन्होंने मांग पत्र में छात्रावास अधीक्षिका पर आत्महत्या के लिए उकसाने की धाराओं में मुकदमा दर्ज कर उसे निलंबित करने की मांग को लेकर चक्का जाम कर दिया। प्रशासन के आश्वासन पर जाम निकाला गया। लगभग चार घंटे तक लगा रहा। दोनों तरफ गाड़ियों की लंबी लंबी कतारें लग गईं।
आज यहाँ कराल ब्लॉक के डूडी गेड़ा गाँव से काफ़ी लोग आए हुए हैं। कोई एक लक्ष्मी की जो संदिग्ध अवस्था में मौत हो गई थी, उसके बारे में इन्होंने यहाँ चक्का जाम किया है। कलेक्टर साहब को ज्ञापन देने आए, लेकिन अभी तक यहाँ कलेक्टर साहब ज्ञापन इनका लेने नहीं आए हैं। इन्हें चक्का जाम काफ़ी देर से लगाता है। मिलके जानते हैं क्या मामला है। जी भैया, क्या नाम है?
मेरा नाम मुन्ना पटेलिया है और मामला ये है कि हमारी बहन के साथ नौ दस तारीख की जो घटना हुई थी, उस घटना के बारे में हमने शासन प्रशासन को जो भी घटना हुई थी उसके घटना के बारे में संबंधित जो भी दोषी थे और वहाँ पे जो कार्रवाई करनी थी उसके बारे में हमने बता दिया, लेकिन आज तक है ना दस पाँच छः दिन हो गए, लेकिन हमारी बहन को जो हमने मांगे रखी थी वो मांग हमारी मानी नहीं गई। इसलिए आज हम भील भिलाला पटेल और सर्व समाज के पूरे लोग यहाँ कलेक्ट्रेट के सामने रोड पर धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और एफआईआर, और हम ये चाहते हैं कि आज <clears throat> हम यहाँ पे जब तक यहाँ से नहीं उठेंगे तब तक कलेक्टर साहब और एसपी साहब यहाँ पे नहीं आए और उनसे हम हमारी मांगें रखेंगे। और अगर वो हमारी मांगें नहीं मानते हैं और उन वो टाइम देंगे हमें, अगर कितने दिन में हम भी उनसे वो पूछे भाई कितने दिन में, अगर पाँच दस जो भी दिन मांगेंगे उसके बावजूद भी हमारी ये मांगें पूरी नहीं होती है तो हम हम उसके बाद में हम मतलब हमारे श्योपुर, shivpuri और ग्वालियर और इंदौर संभाग और पूरे madhya pradesh संभाग से जो आदिवासी समाज है, पूरे जो सामाजिक संगठन है, वो मिलकर बड़ा आंदोलन करेंगे और उसमें जो भी कुछ नुकसान होगा वो शासन प्रशासन जिम्मेदार रहेगा।
अभी पुलिस अधिकारी के पुलिस अधिकारी यहाँ आए थे, उन्होंने आपको क्या आश्वासन दिया है?
उन्होंने कुछ आश्वासन नहीं दिया है। उन्होंने उनको हमने पहले ही ज्ञापन दे दिया गया था। हम पहले ही नया गांव से दस गाड़ियों के साथ यहाँ पे आ रहे थे कलेक्टर साहब और एसडीएम साहब को ज्ञापन, एसपी साहब को ज्ञापन देने के लिए। उसी समय वहाँ पर बरगवा थाने पर ये सभी आ गए थे, पुलिस प्रशासन के अधिकारी है, तो उन अधिकारियों को हमने ये ज्ञापन दिया था हमारी बहन से संबंधित जो भी समझ वो घटना घटी थी उसके बारे में। लेकिन उन्हों, उन्होंने हमें दो दिन दिए थे तो हमने दो दिन बात मानी, लेकिन हमारे बहन की न्याय के लिए उन्होंने कोई भी किसी प्रकार का ठोस कदम नहीं उठाया।
चक्का जाम को देखते हुए आम आदमी आम आदमी पार्टी के ब्लॉक अध्यक्ष विनोद शर्मा जी मौके पर आए हैं। क्या मामला है सर ये?
मेरे मेरी जो जानकारी में आया है, ये हमारे कराल विकास खंड के भील भिलाला पटेलिया लोग हैं, काफ़ी ईमानदार और मेहनती लोग हैं ये। और मध्य प्रदेश में मैं देखता आ रहा हूँ, कई वर्षों से अ, हमारे आदिवासी वर्ग पर, एसटी वर्ग पर काफ़ी अत्याचार होते चले आ रहे हैं और ना ही उनको न्याय मिलता है। और न्याय के लिए अगर वो सड़क पर उतरते हैं तो उनको आश्वासन देकर भगा दिया जाता है। मेरा भी अनुरोध है राज्य सरकार से, जिला प्रशासन से कि ये बच्ची एक अबोध बच्ची थी और ये बच्ची ने हॉस्टल में आत्महत्या की है, तो कोई ना कोई कारण तो बना होगा। किसी को मरने की इच्छा नहीं होती, ना ही इन लोगों की मजबूरी ऐसी है कि ये रोड पे बैठे हैं। बाकी जब घर का सदस्य जाता है तो काफ़ी कष्ट होता है। पढ़ने वाली बच्ची थी, उसको न्याय मिलना चाहिए, जब भी उसकी आत्मा को शांति आएगी और जिला प्रशासन को जो भी दोषी हैं उन पर कार्रवाई करना चाहिए।
जी सर, आप यहाँ पे हो, क्या नाम है सर आपका?
मैं विजय शंकर मीना, किसान यूनियन का जिला महामंत्री हूँ।
क्या मामला है सर? बड़ी परेशानी है, चारों तरफ गाड़ियों की लंबी लाइनें लग गई हैं, क्या परेशानी है ये?
जैसा कि सबको मालूम है, दिनांक दस नौ तेईस को रात्रि में एक लक्ष्मी नाम की बालिका फांसी पर झूलती हुई पाई गई। उसके बारे में आज तक एफआईआर नहीं हुई, जिसमें प्रदेश में कहते हैं कि मामा की सरकार है। कैसी सरकार है? आदिवासियों को बहन बेटे को बैठना पड़ रहा है, बहन बेटी के गले में फंदे डाल के मारा गया, पता नहीं उसकी आज तक जांच नहीं हुई, न किसी के खिलाफ एफआईआर हुई, मौके पे न बार्डन, कोई नहीं। छात्रावास को वैसे ही चलाया जा रहा है, कोई निरंकुश नहीं, बिल्कुल निरंकुश हो रहे हैं कर्मचारी सब, कोई किसी के सुनता नहीं है। आज मजबूरी में आकर इन लोगों को जब किसी ने सुनवाई नहीं करी, एफआईआर दर्ज नहीं हुई, तो यहाँ पर जाम लगाना पड़ा है। आप सब जानते हो, जाम लगाने बड़ी मुश्किल से गांव से लोग आ पाते हैं, ये मजबूरी में आए हैं। जब कोई सुन ही नहीं रहा, मामा की सरकार में कोई सुनवाई नहीं हो रही, ये कंस मामा की सरकार है, न किसानों की सुनती है न मजदूरों की सुनती है, और झूठे लॉलीपॉप देती है। बहन कहती है, बहनें मेरी लाडली बहनों कहाँ गई तुम्हारी भांजी की हत्या हुई, शिवराज मामा कहाँ सो रहे हो, जल्दी से एफआईआर कराएं। अगर एफआईआर नहीं हुई दो तीन दिन में, जैसा कि ये मांग रहे हैं लोग, तो हम भी इनका साथ देंगे और जाम लगाएंगे तगड़ा श्योपुर में।
लोगों में बड़ा आक्रोश है,
मामा जी की सरकार में भांजियाँ फांसी के फंदों पर झूल रही हैं, कितना अन्याय वाली बात है। और एक तरफ मामा जी कहते हैं मेरी भांजी हो, मेरी बहन हो, और भांजियाँ फांसी के फंदे पर झूल रही हैं, उनको न्याय नहीं मिल रहा है। बड़े शर्म की बात है।
बड़ा ही आक्रोश लोगों में है। जी भैया, क्या नाम है आपका?
मैं कपिल बैरवा, आजाद समाज पार्टी जिला अध्यक्ष श्योपुर।
समथिंग इस बहन को मतलब ये दस तारीख की घटना है, दस नौ दो हज़ार तेईस की। मैं बोलना चाहूँगा, ऐसी घटनाएं बहुत हुई है, ये पहली घटना नहीं है, थोड़ा ये पहली घटना नहीं है, ये बहुत सी घटना है। अभी हम देख सकते हैं, नेमार की घटना देख सकते हैं, आदिवासी के पांच लोगों को, किसी मैं नाम तो नहीं लूँगा उस उन गुंडों का, मुझे नाम लेते हुए शर्म आते, पांच लोगों की हत्या करके गाड़ दिया जाता है, लेकिन आज तारीख तक आप उठा के देख लो इतिहास, आज तक उनको इंसाफ नहीं मिला। आज हम रोड पे बैठे हैं, हमारी माता बहनें बैठी, उनको इंसाफ मिला ना। आदिवासी मेल, आदिवासी बच्चे, आदिवासी पुलिस का दर एक बीजेपी का गुंडा पेशाब कर देता है, लेकिन उसको मामा कुछ नहीं कहता, माफ कर दिया। किसी को बुला के किसी को कौन को कौन किसके ऊपर पेशाब किया और किसको बुला लिया, खुद के आदमी को बुला लिया, बोल दिया हो गया काम। आज की तारीख में S C S T O B C minority ऊपर बहुत अत्याचार हो रहा है, लेकिन मामा कुछ बोलते नहीं है, मामा ने कभी कुछ बोला नहीं है। आज बहन को पाँच दिन हो गए, लेकिन यहाँ के बड़े बड़े पदाधिकारी, विधायक लोग एक शब्द नहीं बोला उनको, वो राजनीति में गुल हो रहे हैं। लेकिन आज ये बहन के साथ हम आज भी है, कल भी खड़े थे। नेमार घटना को देख लो, भीम आर्मी आजाद समाज पार्टी हमेशा दलित शोषित पीड़ितों के साथ खड़ी हुई है और आगे भी खड़ा रहेगी, चाहे इसके लिए हमें कुछ भी करना पड़े, लाठी खाना पड़े, डंडा खाने पड़े, हम आगे रहेंगे। किसान आंदोलन में हमारे भाई भाई एडवोकेट चंद्रशेखर आजाद जी खड़े थे, महिला पहलवानों के समर्थन में भी हमारा पूरा समर्थन था। नेमार घटना भी हम लोगों ने बहुत मजबूती से लड़ी है, आप देख सकते हो। इस घटना को हम पूरा इनके साथ है, चाहे कुछ भी हो, न्याय नहीं मिलेगा तब तक हम इन परिवार, पीड़ित परिवार के साथ है। क्रांतिकारी जय भीम।
एक बात और, <clears throat> जैसा कि सबने वहां जाकर देखा, लक्ष्मी के गले में दुपट्टे से फांसी लगी हुई थी, लेकिन उसके हाथ और पैर पलंग पर टिके हुए थे। इससे क्या जाहिर होता है? इससे जाहिर होता है उसकी हत्या करके लटकाया गया है। हत्यारे के ऊपर एफआईआर दर्ज होना चाहिए। जब तक एफआईआर दर्ज नहीं होगी हम लोग सांस नहीं लेंगे, इनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलेंगे।
जी, जी निश्चित जांच होना चाहिए उसके भाई।
काफ़ी लंबा काफ़ी लंबा समय जाम को लगे हुए हो गया है, तब भी अभी तक यहाँ कोई प्रशासन इनकी सुनवाई करने नहीं आया है, ना ही कोई एफआईआर की जो इनकी मांगे है वो अभी मानी गई हैं। अब देखते हैं ये जिला प्रशासन पर ये जाम कितनी देर तक और चलता है।